नमस्कार आप देखने दिकटाप मैं हुँ प्रफूल और मैं यूद और इवूर्ट कार्डिस के अधिया अफिस में मौझूद हूँ और यहाँ पे महंगाई को ले कर यूद कार्डिस साज़ धरना प्रजर्सन कर रहे हैं और यह महंगाई जो बरती महंगाई कि यहां पे लोग मौजूद हैं और यह महंगाई को लेकर जिसे लगतार आप लेखा होगा कि जो सब्ची हो दाल हो इन सब के भाव में लगतार बढ़ोतरी होती जा रही है जिसको लेकर कॉंग्रेस लगतार महंगाई का मामले को लेकर बिरोध परदर्शन कर रही है और वो आज यहां पर यूज कॉंग्रेस का धर्नापरदर्शन है जैसे मुद्राय स्विति के भी रेट में 4.9 पीसद की बढ़ुतरी हुई है जो पिछले महीने और अक्टूबर में 4.8 के करिक थी उसमें भी बढ़ुतरी हुई जिसके वज़ा से जो खुद्रा खाद चीदे हैं जो खाद पदार थे उसमें तेल दाल चाओल सब्जी इन तम आप और निलंबित सांसदों का भी मामला है इंज में तमाम पोस्टर जो दिख रहे हैं आपको निलंबित जो 12 सांसद हुए तो उनसे लेकर बाद में यह लगतार बैरिकेटिंग के तरफ बढ़ते हुए और यहाँ पे पूलिस पूर्य बैरिकेटिंग के साथ इनको रोकन किया जा रहा है और देखिए यहाँ पर यह लोग यहीं बैरिकेटिंग के पास ही बैठ गहें क्योंकि यहाँ से इनको आगे जाने की अनुमती नहीं है जह गया सिलेंडर के दा भी आपको दिख रहे होंगे बाकी नाम तमाम फोटोज हैं 12 सांसदों के निलामन का बुंदा के जाना है और इस तरीके से युद कॉंगरे्स का ये वी रौद्पर्दस दल के है है और यहाँ पे सामने रेपीट एक्शन फोर्स के फोर्स हुए हैं बैरिकेटिंग की गई है और क्रिसिवान के सामने इनका बिरोत परदस्टन चलना है लगबख और यहां पर तमाम बैरिकेटिंग से इनको रोक दिया है रेपिट एक्षिन फोर्स लगाए गए हैं उसके बाद में यहां से लोग जाने की कोशिश करेंगे बात चीत कर रहे थे जो राहूल है इनके जो म पेट्रोल के दाम लगतार जैसे एक समय था कि बढ़ रहे थे सौ से भी पार हो चुके थे 110 पंद्रह उसमें फिर वैटेक्स और इसमें देश्टीवी का वैटेक्स हुआ था या से सेंट्रल गवर्मेंट जो एक्सराइट जूटी होची है उसको कम की उसके बाद में कुछ दामों की में गिरावट आई थी उसके बाद भी अभी सौ के पार है और सब मुद्धे हैं जैसे पोस्टर पर दिख रहा है मुझे कि 2014 पेट्रॉल पेट्रॉल एकस्तर रुपे लिटर थे और 2021 में एक सो तीर रुपे लिटर है और जनता पगाज लुटेरो का राज इस तम क्वार पर दामों — गरेवथी कर दोला मेला है और थे आधाङियो पिर का रहा है यह मुथ हूआ हदा 5.00 on the sanko Supply महंगाई के बोच मद डालो ए अच्छे दिन का क्या हुआ बहुत भूई महंगाई की मार महिचाहिए महंगाई की मार अंदर महंगाई शर्म करो शर्म करो अंदर मुदी पूर्दापर अच्छाइ अच्छाने के लाग वापस लो फड़ा पीच्छा उजा अच्छाइ में गाई के लोग मत आलो मत का लो, मत का लो यहां, ही डिर जिस हमा करता राटी यहां से इनको आगे नहीं जाने दिया जा रहा है जिसके बाद यह लोग यहीं पर बैठ गए और आगे जिसे मैं दिखा रहा था आपको की बैरिकेटिंग कई आ गई है रैपीड एक्षन फोर्स और दिल्ली पुलिस के जवान यहां पर है और पीछे इदम बैरिकेटिंग कर दी गई है रोग दिये गया है इनको और यहां से इनको बढ़ने की अनुमती नहीं है तो यहां बैरिकेटिंग के पास यह लोग बैठ गये है और पुलिस इंको समझाने की कोशिस कर रही है कि अखाइं है से चल कोशिस इंकार गाने की नहीं है मिने घर बैडिकेट एंडर मोर् delivery जाँ केंड़ जाँ माट्र गाइं है मोर्डन मोर्舌ड केंड देख ला इंको और जाग्र विजंश स्रकर नहीं का मिए जाँ इंकाइं है.- मृटर माती नहीं है हमाय कups था कुंदे कर दे कुंदे में परनमिहने हुआ निवा ब 가자 क पर एह करदता हुआ हैं परमिह नहीं है पर 시ison का निकमी है आलके कची थीदिन में परना को demands करेंगे यह सबहुकराएं दिव करता है और सब्सक्राइब कुंग्रेकें काहिए डीन के वज़ए से इनको आगे नई बढ़ने दिया रहा है जो लाकतार बैरिकेटिंग के पास ये जा रहे हैं बैरिकेटिंग के वज़े से इनको आगे नहीं बने दिया जा रहा है दिली पुलिस इनको रोक दिये और यहां पर गैस सिलेंडर है उसके बाद फोटो गुबारे है और जैसे देख रहे हैं एक कार्य करता इनका बैरिकेट पर चड़ गया चड़के बैरिकेट तोड़ने की पोसिस्टी लोग करेंगे जागी बैरिकेट को तोड़के आगे बढ़ें जैसे मैं दिखा रहा हूं आपको फूजोल यहां पर कि बैरिकेट पर कुछ लोग चड़ गये और यहां पर पूलिस बल तैनाथ है रैपिट पर चड़ रहे हैं यानि आप चड़ रहे हैं और बैरिकेटिंग को तोड़ने की कोशिस करेंगे ताकि आगे इनको बढ़ने दिया जाए आगे बढ़ सके लेकिन पूलिए गुबारे आसमान में छोड़े जा रहे हैं जिसमें लिखा हुआ है महंगाई और वेरोजगारी इन तमाम मुद्दे हैं और जो आसमान में गुबारे चोड़ रहे हैं और बैरिकेटिंग पर कुछ लोग चड़ कर बैढ़ गए हैं जिसमें देश इहीं सरकार थी जो बोलती थी कि महंगाई बहुत हुए में महंगाई की बाहर आप मोदी सरकार लेकिन उसके बाद भी महं लगाने से नाकाम होगी कुरोखने में फेलियर साबित उतो लगतार इस दोरन करती रही लगतार स handle फेकर करता से क्षी कार्फ कार करता अधियाक्वच में चलते रहे और यह पनों को नंतुना से से सरकार पर कुछ असर पड़ता है महंगा किया पड़ा है इसलिए युवा कॉंग्रेस पूरे देश वासियों की अवाज बनकर आज दिल्ली के अंदर नरंद्र मोधी सरकार का इट सेट बजाने का काम कर रही है जो कि युवा देश का एक स्थम्प होता है और वो सरकार को बनाने में और बिगाडने में बहुत अच्छी भूमी का निवाता है और आज युद कॉंग्रेस के माध्यम से देश के तमाम युवा साती सलकों पार है और युवा तक्त बदले और इंजसे बेईमानों का राजबन भी का तो यहीं आरूप में तो महँगाई थी ऐसा कुछ नहीं है विल्कुल ऐसा कुछ नहीं है कॉंग्रेस सरकार में पैटरॉल उसमें कितना वाफ़ता डिजल कितना वाफ़ता सत्तर साल में कॉंग्रेस ने जो सर्चों को तेल आता स साल में 70 रुपे किया आज कितने रुपे कितने रुपे पर लीट आप बताईए 120-130 पैटल और सर्चों को तेल दो सतक पखाया और भुकमरी जनता की इतनी भुकमरी है वो इन चीजों पर ध्यान नहीं दे रही मुद्धों को भठका रही है सरकार पूरी जनता इसलिए लेका सरकार महंगाई पर रोक लगाने में लगतार बीफाल हो रही है इसके पीछे भी बीजेपी का तरक ही होता है कि कॉंग्रेस की जिम्मेदारी है बीजेपी पूरी तरह से फ्लॉप हो चुकी है अब उनको कुछ नहीं मिल रहा है तो वह महंगाई करके गडीब लोगों को आज 900 का सलेंडर मिल रहा है पूरी तरह से जंता गडी भी लोगों को मार पर रही है जैसे मैं एक बार और पीछे के तरफ की वीजूल दिखा हूं आपको जैसे यहां पर देख रहे हूंगा कि आप योद कॉंग्रेस के जो कारे करता है और वह बैरिकेट पर चड़ गया है लगातार और उनको डिलिक पुलीज के तरफ से कुछ कहा भी जा रहा है कि आप लुग बैरिकेट के पीछे रहें लेकिन उसके बाद भी बैरिकेटिंग को तोड़ने की कोसिस कर रहें और और कूछ कारी कहता है जिसे हाथों में सिलेंडर है और महंगाई को लेकर तो मात ब कर दिया गया था वो तमाम मुद्दे हैं इसमें सामिर और महंगाई है बेरोजगारी पर बात चल लए है और बेरोजगारी पर भी पाइब चल लहीं है तो यह तमाम मुद्दे सब्सक्राइब करने के लिए कुछ लोग उधर जो गए थे उनको दिल्ली पुलिस अपने कबजें वे ले रही है उनको आरेस्ट कर रही है अंदोलन को तीतर बीजर करने के लिए कुछ कारेकरताओं को इनके बसों में भरा जा रहा है बसों में लिया जा रहा है जैसे देख रहा है आप जैसे कई कारेकरता जो हैं कि उनको उनको दिटेंट कर रही है दिल्ली पुलिस और किराफिक एक्षन-फोर्ट के जवान है और डिटेंट किया जा रहे है इनको नहीं चला के लिए जलागे वे लोग नारेबाजी कर रहे थे क्योंकि लगतार आप देखें कि 2014 के बाद से महंगाई बेतासा बढ़ती रही सारे 400 के सिलिंडर 900 के पार हो गए उसके बाद में डीजल और पेट्रॉल के दाम जो 70 रुपे लिटर होते थे पेट्रॉल वो 100 रुपे के पार हो गए पेट्रॉल के डीजल डीजल के दाम भी स्वाइबीन की तेल हो या तमाम तरह की चीजें जो आप रोजमर्णा की जिंदगी में आप इस्तेमाल करते हैं वह उनके दाम बढ़ते रहे लेकिन सरकार इसको बार-बार कहती रही कि कोरोना के वज़त से यानि कोबिट के वज़त से यह सब महंगाई बढ़ रही है और उठा उठा के पुलिस इनको डाल रही है बसों में बर जा रहा है और बसों में भर कर इंको यहां से हटाया जा रहा है ताकि जाम खतम हो सके जैसे जो आईटी सेल के जो परबारी थे उनको भी पुलिस लेके गई जैसे देख रहे हैं आपको दीख रहा होगा और दिख्रा रहो होगा कि बसों में दिल्ली पूलिस एक तरफ रेकिट्शन हो और योच करता है जो भेरिकेटिंग पे फसे किजिए कि आपका अंदोलन आपका टाइम जो हो था वो खतम हो गया 144 धारा लगा दी गई है जैसे यहां पर देख रहे हैं कि दिल्ली पुलिस के कारेकरताओं को कैसे वहां के लेके जा रही है और बसों में इंको बरा जा रहा है कि महंगाई को लेकर यह लोग अंदोलन करे यूद काउरेस के जो अध्यक्ष हैं सिरी निवास बीबी उनके नेत्रूत में यहां अंदोलन किया जा रहा था और लगतार इधर एक तरफ बैरिकेटिंग के उस तरफ तो आपको दिखा रहा हूं कि यूद के कारेकरताओं को पुलिस ले जा रही है वहीं दूसरी तरफ बैरिकेटिंग के इधर यानि कुछ कारे करता जो बच्चे हैं वो लगतार नारेवाजी कर रहे हैं और लगतार नारेवाजी हो रही है इनके खिलाफ नारेवाजी दिली गौवर्मेंट के खिलाफ दिली पुलिस के खिलाफ और यह और पुलिस उनको बता रही है कि आप अ की आज बिरोद परदर्शन था क्योंकि लगतार महँआई बढ़ रही है और बढ़ती महाई को लेकर कांगरेस लगतार अंदोलन कर रही है उसके बाद भी मेंगाई रोकने या उसे कम करने पर कोई असर नहीं हो रहा है खेर हम अभी दिल्ली के यूद कॉंग्रिस के अध्यक्ष आफिस पे मौझूद है जहां से यह ब्रियोध परदर्शन का कॉल दिया गया था और भी सिरिनुवास के नेतुरुत में और इसको आप पुलिस डिटेन करके लगभग आप इसको खतम कर दिये